Hello everyone, my name is Parth and welcome back to my YouTube channel. Gravitation chapter, chapter number 1, science 1 text book, इसके कुछ कंसेप्ट उठाकर हम पढ़ रहे हैं। तो आज कौन सा कंसेप्ट उठाएंगे? देखिए, Earth's gravitational acceleration, small g gravitational acceleration, and उसके वैल्यू में क्या वेरिएशंस दिखते हैं, क्या चेंज दिखते हैं लैटिट्यूड, एल्टीट्यूड एंड डेप्थ में, इन सारी चीजों के बारे में बात करने वाले हैं। If you are new to the channel, subscribe कर देना, शेयर करना वीडियो को और लाइक भी करना। तो चलिए शुरू करते हैं। देखो, सबसे पहली बात, सौ बात की एक बात, earth exerts gravitational force on objects near it, ये मुझे पता है। किसी भी ऑब्जेक्ट पर अगर कोई ऑब्जेक्ट अर्थ के ऊपर रखा हुआ है तो अर्थ उस ऑब्जेक्ट पे एक फोर्स एग्जर्ट करेगा इन द डाउनवर्ड डायरेक्शन। आदमी खड़ा है, अर्थ इस आदमी को नीचे खींच रहा है, बिल्कुल खींच रहा है, डाउनवर्ड डायरेक्शन में फोर्स एग्जर्ट हो रहा है। बच्चे ने ऐसा उड़ी मारा तो क्या अर्थ इसको नीचे की तरफ खींचेगा, ग्रेविटेशनल फोर्स एग्जर्ट करेगा? कुत्ते ने उड़ी मारा, क्या अर्थ इस कुत्ते को भी नीचे की तरफ खींचेगा? अर्थ किसी भी ऑब्जेक्ट पर एक ग्रेविटेशनल फोर्स एग्जर्ट करता है इन द डाउनवर्ड डायरेक्शन, ये मुझे पता है, बिल्कुल पता है। अच्छा, अभी आपको एक फॉर्मूला भी पता होगा, F is equal to मा m into A, mass into acceleration. ये क्या है? यह है न्यूटन्स सेकेंड लॉ। और इस लॉ का मतलब क्या बनता है ये बताना मुझे। अगर कोई ऑब्जेक्ट है ऑफ मास m, उस ऑब्जेक्ट पे मैंने फोर्स एग्जर्ट किया, उसको मैंने फोर्स लगाया, तो वो ऑब्जेक्ट एक्सेलरेट होगा, वो ऑब्जेक्ट हिलेगा, उस ऑब्जेक्ट की स्पीड चेंज होगी, वो एक्सेलरेट होगा। नहीं समझे बात? देखिए, a force acting on a body results in its acceleration. किसी भी बॉडी पे अगर फोर्स लगाओगे तो वो क्या होगी? एक्सेलरेट होगी। एक बॉल ले लो, ये एक ऑब्जेक्ट है ऑफ मास m, इस पे मैंने फोर्स लगाया इन दिस डायरेक्शन, तो ये बॉल हिलेगा, एक्सेलरेट होगा, इसकी स्पीड चेंज होगी। सिंपल बात है। Force acting on a body results in its acceleration, Newton's second law. ये बात याद रखना। कुछ इसी तरह एक आदमी को मैंने ऐसे पहाड़ पे खड़ा कर दिया, उसके हाथ में दे दिया बॉल। अब इस बॉल को अर्थ अपनी तरफ खींच रहा है, डाउनवर्ड डायरेक्शन में फोर्स एग्जर्ट कर रहा है, कर रहा है कि नहीं कर रहा है? अगर हम उस बॉल को नीचे छोड़ देते हैं तो बॉल गिरेगा, लेकिन जैसे ही वो बॉल गिरेगा, नीचे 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 जाएगा, उस बॉल का स्पीड चेंज होगा, स्पीड इंक्रीज होगा। मतलब क्या वो बॉल एक्सेलरेट हो रहा है बिकॉज ऑफ ग्रेविटेशनल फोर्स? फेंक के देखो, आपने उस बॉल को फेंका, बॉल नीचे गिर रहा है, गिर रहा है, गिर रहा है, गिर रहा है, बॉल की स्पीड क्या हो रही है? इंक्रीज हो रही है, बॉल एक्सेलरेट हो रहा है। मैं भी जाके अगर एक सेवेंथ फ्लोर से उड़ी मारूं तो मैं उड़ी मारूंगा, स्टार्टिंग में मेरी स्पीड कम होगी, लेकिन धीरे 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 जैसे मैं नीचे गिरूंगा मेरी स्पीड इंक्रीज होगी, मैं भी एक्सेलरेट होने लगूंगा। सिंपल बात समझ में आ रही है? तो because of gravitational force object accelerate होते हैं। सिंपल है। देखिए, the gravitational force due to earth on a body, हम्म, किसी भी बॉडी पे अगर ग्रेविटेशनल फोर्स एक्ट कर रहा है, it will result in its acceleration. वो बॉडी एक्सेलरेट होगी, उसकी स्पीड चेंज होगी अगर वो नीचे गिर रही है तो। ठीक है, इसको ही क्या बोलते हैं? Acceleration due to gravity, small g. Small g का वैल्यू क्या है, इसका फॉर्मूला क्या है? Capital G into capital M, gravitational constant into mass of the earth upon R square, radius जो है उसका square, G M upon R square. तो ये फॉर्मूला आया किधर से, कैसा आया? छोटा सा एक कैलकुलेशन, एक डेरिवेशन है, फटाक से दिखा देता हूं। देखो हमें क्या पता है, what do we know? Newton's law of gravitation क्या बोलता है? F is equal to capital G gravitational constant M one into M two. दो ऑब्जेक्ट है, मास ऑफ, जिनका मास है M one and M two, उनका प्रोडक्ट अपॉन आर स्क्वायर, उन ऑब्जेक्ट के बीच में जो डिस्टेंस रहेगा उसका स्क्वायर। ये फॉर्मूला मैंने आपको एक वीडियो में बताया हुआ है, अच्छे से दिखाया है कि फॉर्मूला कैसे आया है। ठीक है, ये है अपना न्यूटन्स लॉ ऑफ Gravitation. अगर ये लॉ मैं अर्थ के लिए अप्लाई करूं तो अर्थ का मास रहेगा कैपिटल एम। अर्थ के ऊपर एक बच्चा है, बच्चा एक ऑब्जेक्ट है, उसका मास है स्मॉल एम। अभी अर्थ का जो सेंटर है एंड बच्चा है, उनके बीच में डिस्टेंस कितना है? Capital R, radius of the earth. तो ये जो फॉर्मूला है उसको मैं थोड़ा चेंज करके ऐसे लिख सकता हूं, F is equal to capital G into capital M, mass of earth, first object, into small m, बच्चा, बच्चे का मास, अपॉन डिस्टेंस कितना है उन दोनों के बीच में, capital R, radius of the earth, उसका स्क्वायर। ये हमारा हो गया equation number 1, G M M upon R square, capital M into small m upon capital R square. यहां तक बात समझ में आई है? अच्छा, अभी न्यूटन सेकेंड लॉ याद करना, F is equal to mass into acceleration. अभी वो acceleration के जगह पे हम स्मॉल g लगा सकते हैं, acceleration ड्यू टू gravity. तो इसको हम कुछ ऐसे लिख देंगे, m इंटू g। ये हो गया हमारा सेकेंड इक्वेशन। अभी फर्स्ट एंड सेकेंड इक्वेशन दोनों इक्वेशन फोर्स का ही है, ठीक है ना बच्चों। तो कैन आई इक्वेट देम, दोनों को मैं इक्वेट कर सकता हूं। देखो ना, from equation 1 and 2, second equation में से मैंने लिखा mg, M g is equal to, first equation में क्या है, capital G capital M small m upon R square. Small m small m काट दो ना, तो स्मॉल g का वैल्यू क्या मिल जाएगा, capital G into capital M upon R square, G M upon R square. ये हो गया तुम्हारा acceleration ड्यू टू gravity का फॉर्मूला। ऐसे आया। इक्वेशन 1 भी फोर्स का था, इक्वेशन 2 भी फोर्स का था, उन दोनों को इक्वेट किया, एम एम काट दिया तो मिल गया G M upon R square. एकदम सिंपल सी बात, यहां तक समझ में आई। अच्छा, अब मुझे यहां पे बताना कैपिटल आर जो है रेडियस एंड जी, इन दोनों के बीच में क्या रिलेशनशिप है? They are in inverse proportion. मतलब वैल्यू ऑफ आर अगर बहुत ज्यादा है, ध्यान से सुनना, वैल्यू ऑफ आर बहुत ज्यादा है तो वैल्यू ऑफ जी डिक्रीज हो जाएगी, ठीक है, छोटी रहेगी। आर बड़ा है, जी छोटा है, इनवर्स प्रोपोर्शन। वैसे ही अगर वैल्यू ऑफ आर कम है, बहुत कम है, तो वैल्यू ऑफ जी ज्यादा रहेगी। सिंपल, आर छोटा है, जी बड़ा है। वैसे ही जी एंड एम के बीच में क्या रिलेशनशिप है? They are in direct proportion. I hope आपने मैथ्स में पढ़ा है इनवर्स प्रोपोर्शन क्या होता है, डायरेक्ट प्रोपोर्शन क्या होता है। काफी सिंपल सा कंसेप्ट है। G and M direct proportion में, मतलब वैल्यू ऑफ एम अगर ज्यादा है तो वैल्यू ऑफ जी भी ज्यादा रहेगी। जितना ज्यादा मास रहेगा उतना ज्यादा acceleration due to gravity g का वैल्यू रहेगा। ये तीन रिलेशनशिप अगर आपको समझता है ना तो वेरिएशन इन जी बहुत ही ज्यादा सिंपल हो जाएगा, ठीक है। इन तीन चीजों को अच्छे से समझ लो, ठीक है। चलिए आगे जाते हैं। तो चलिए देखते हैं variation in the value of g. G का वैल्यू अर्थ के सरफेस पे कितना होता है, 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। लेकिन ये जो वैल्यू है ना वो चेंज होती है depending on certain situations, certain conditions. क्या कंडीशंस है देखिए, तीन कंडीशन है। एस ए डी, एस मतलब शेप, अर्थ के शेप के हिसाब से वैल्यू ऑफ जी चेंज होगी। कैसे चेंज होगी बताऊंगा। एल्टीट्यूड मतलब हाइट, आप जितना अर्थ से दूर चले जाओगे वैल्यू ऑफ जी में चेंज आएगा। डी मतलब डेप्थ, आप अगर अर्थ के अंदर घुस जाते हो, डीप चले जाते हो तो भी जी का वैल्यू में चेंज दिखेगा। तीनों को एक एक करके पकड़ के देखते हैं। चलिए सबसे पहले शेप से शुरुआत करेंगे। Change along the surface of the earth. अभी ध्यान से सुनना, अर्थ का जो शेप है यहां पे राउंड दिख रहा है, लेकिन अर्थ परफेक्टली राउंड होता नहीं है। अर्थ कुछ ऐसा दिखता है, फैला हुआ है। क्यों है मालूम है? अर्थ कंटिन्यूसली रोटेट हो रहा है, बराबर है ना, अपने एक्सिस पे वो रोटेट हो रहा है, रोटेशन दिखा रहा है, घूम रहा है। बिकॉज ऑफ द रोटेशंस अर्थ पोल्स पे से थोड़ा चपटा हो गया है। पोल्स मतलब क्या, north pole and south pole, वहां से वो थोड़ा ऐसा दब गया है, थोड़ा चपटा हो गया, फ्लैट हो गया है। एंड अर्थ का जो इक्वेटर है वहां से वो थोड़ा फैल गया है। मैं कैसा इधर से ऐसा फैल रहा हूं, वैसा अर्थ भी इक्वेटर से फैल गया है। तो हम क्या बोलेंगे, earth bulges at the equator. Equator पे कैसा हो रहा है, फैल रहा है, बल्ज हो रहा है। And it is flatter at the poles, poles पे फ्लैट हो रहा है। तो शेप समझ रहे हो, ऊपर से थोड़ा दबा हुआ है, बीच में से थोड़ा फैला हुआ है। तो क्या वेरिएशन दिखेगा जी में, देखिए चलो अर्थ लगा दिया, फैला हुआ अर्थ है। सेंटर से लेके पोल का जो डिस्टेंस है, चलो पोल पे एक बच्चा खड़ा कर दिया, हम्म, सेंटर से लेके इक्वेटर का डिस्टेंस एंड इक्वेटर पे भी एक बच्चा खड़ा कर दिया। अब गौर से देखना, ध्यान से ऑब्जर्व करो, सेंटर से पोल का जो डिस्टेंस है वो कम है, सेंटर से इक्वेटर का जो डिस्टेंस है वो थोड़ा ज्यादा है। डिफरेंस दिख रहा है आपको रेडियस में, डिस्टेंस में। तो मुझे एक बात बताओ, g का फॉर्मूला क्या है, G M upon R square. Small g and R inversely proportional है, इनवर्स प्रोपोर्शन समझते हो ना, अभी आपको बताया। तो देखो radius largest at the equator, equator पे रेडियस सबसे ज्यादा है, मतलब g का वैल्यू क्या रहेगा, कम रहेगा। रेडियस ज्यादा है, g का वैल्यू कम रहेगा, ठीक है। Radius is smallest at the pole, pole पे रेडियस कम है, रेडियस कम है मतलब g का वैल्यू पोल पे ज्यादा रहेगा, ठीक है बच्चों। तो पोल्स पे आपको g का वैल्यू मिलेगा 9.83 metre per second square, that is the maximum. And equator पे वैल्यू थोड़ी कम हो जाएगी ना, रेडियस बड़ा है तो g कम हो जाएगा, 9.78 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर रहेगा, ठीक है बच्चों। सिंपल सी बात बताता हूं, इक्वेटर पे g का वैल्यू सबसे कम रहेगा 9.78 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, पोल्स पे g का वैल्यू सबसे ज्यादा मिलेगा 9.83 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। तो आपको एक अनोखी बात बताता हूं, अगर आप इक्वेटर पे खड़े हो ना तो आपका वजन थोड़ा कम दिखेगा वजन कांटे के ऊपर, एंड अगर आप बिना कुछ खाए सीधा पोल्स पे चले जाते हो एंड वजन कांटे के ऊपर खड़े रहते हो तो आपका वजन थोड़ा ज्यादा दिखाएगा। समझ रही है बात, काफी सिंपल सी बात है। चलिए फिर एल्टीट्यूड मतलब क्या, हाइट, चेंज विथ हाइट क्या दिखेगा, देखो सिंपल सी बात बताता हूं। जितना आप अर्थ से दूर जाते हो तो अर्थ के सेंटर एंड आपके बीच में डिस्टेंस बढ़ जाएगा। डिस्टेंस जितना ज्यादा होगा उतनी g की वैल्यू कम हो जाएगी। Inverse proportion g and r के बीच में इनवर्स प्रोपोर्शन, जितना आप दूर जा रहे हो डिस्टेंस बढ़ रहा है तो क्या हो रहा है, g का वैल्यू डिक्रीज होएगा। सरफेस पे क्या है वैल्यू, 9.83 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। पोल्स पे अगर आप थोड़ा ऊपर चले जाते हो, चलो माउंट एवरेस्ट पे जाके मैं चढ़ गया तो डिस्टेंस कितना हो गया, हाइट कितना हो गया, 8.8 किलोमीटर। तो g की वैल्यू ज्यादा चेंज नहीं होती है, बहुत कम चेंज हुई, 9.8 मीटर पर सेकेंड, स्लाइट चेंज दिखा। थोड़ा आप और ऊपर चले जाओ, The highest height, the maximum height reached by a man made balloon, hot air balloon होता है ना, उसका मैक्सिमम हाइट कितना पहुंचा था आज तक? 36.6 किलोमीटर। तो वहां पे g की वैल्यू कितनी है? 9.77 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। उतना भी ज्यादा डिफरेंस नहीं आया। थोड़ा और ऊपर चले जाते हैं। एक टिपिकल वेदर सैटेलाइट होता है ना, जो ऊपर से फोटोग्राफ वगैरह लेता है, कहाँ तूफान आने वाला है, कहाँ बारिश आने वाली है, वो वेदर सैटेलाइट कितना ऊपर होता है? 400 किलोमीटर। वहां पे g की वैल्यू कितनी है? 8.7। अब थोड़ा डिफरेंस दिख रहा है, अब थोड़ा मजा आ रहा है। और दूर चले जाओ, बहुत दूर चले जाओ, एक कम्युनिकेशन सैटेलाइट कितना ऊपर होता है? 35,700 किलोमीटर। वहां पे g की वैल्यू कितनी है? 0.225 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। बहुत कम हो गई है। तो जितना आप दूर जाओगे अर्थ से, जितना एल्टीट्यूड, जितना हाइट पे जाओगे, g की वैल्यू क्या होगी? कम होते जाएगी। ठीक है बच्चों, यहां तक बात बिल्कुल समझ में आ गई है। चलिए आगे जाते हैं। चलिए तो देखते हैं डेप्थ, जितना आप डीप जाओगे g के वैल्यू में क्या चेंज दिखेगा, क्या वेरिएशन दिखेगा। काफी इंटरेस्टिंग सा कंसेप्ट है, बहुत थोड़ा आपको विजुअलाइज करना पड़ेगा, थोड़ा कंफ्यूजिंग भी हो सकता है, साथ में देखते जाना मेरे। चलिए अभी g का फॉर्मूला क्या है भाई? G M upon R square, capital G capital M upon R square, ये मुझे पता है। अब समझ लो एक जो बच्चा है अर्थ के ऊपर, वो अर्थ के अंदर घुस रहा है। तो बच्चा अगर अर्थ के अंदर घुसा तो आप क्या सोचोगे? अर्थ का जो सेंटर है एंड बच्चा है उसके बीच का डिस्टेंस कम हो गया, आर का जो वैल्यू है, आर का वैल्यू कम हो गया, तो g का वैल्यू बढ़ जाना चाहिए, है ना, acceleration ड्यू टू gravity बढ़ जानी चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं होता है। ध्यान से सुनना, बच्चा जैसे ही अंदर घुसा अर्थ के, बच्चे के लिए अर्थ छोटा हो गया, अर्थ छोटा हो गया बच्चे के लिए। मतलब अभी अर्थ का जो मास है, जहां से ग्रेविटेशनल फोर्स आ रहा है, बच्चे के लिए वो मास ही कम हो गया है। मास अगर कम हो जाता है, फॉर्मूला में देखिए G and capital M they are directly proportional. तो अगर अर्थ का जो इफेक्टिव मास है, जहां से ग्रेविटेशनल फोर्स जनरेट हो रहा है, बच्चे के लिए अगर वो मास कम हो जाता है तो जी की वैल्यू क्या होगी? डिक्रीज होते जाएगी। तो जितना बच्चा अंदर घुसते जाएगा घुसते जाएगा, जी का वैल्यू क्या होगा? डिक्रीज होगा। देखिए मास क्या हो रहा है? डिक्रीज हो रहा है, जितना अंदर जा रहा है एम डिक्रीज हो रहा है, तो जी भी डिक्रीज होगी। बच्चा और अंदर गया, अर्थ का साइज उसके लिए छोटा हो गया, मास डिक्रीज हो गया, बात समझ रहे हो? और अंदर घुसा, एक पॉइंट ऐसा आएगा, बच्चा इतना अंदर चला गया, बच्चा सेंटर में चला गया। तो अगर बच्चा अर्थ के सेंटर तक पहुंच जाता है तो वहां पे इफेक्टिव मास जिसमें से ग्रेविटेशनल फोर्स आना चाहिए, वो मास जीरो हो गया। अगर मास जीरो हो जाता है तो जी की वैल्यू क्या हो जाएगी? जीरो हो जाएगी। तो बच्चा अगर सेंटर में पहुंच जाता है तो उसके लिए अर्थ बचा ही नहीं है जहां से ग्रेविटेशनल फोर्स आए। मास जीरो हो गया है, जी का वैल्यू भी जीरो हो जाएगा at the centre of the earth.
कहानी समझ में आई? काफी सिंपल है। जितना अंदर घुस रहे हो g की वैल्यू क्या हो रही है, डिक्रीज हो रही है। इफेक्टिव मास, अर्थ का साइज कम हो रहा है, मास कम हो रहा है, तो g की वैल्यू डिक्रीज होते जाएगी। ठीक है बच्चों, काफी सिंपल सी बात है। चलिए, तो हमने तीन कंडीशंस देखा जहां पे वेरिएशन मिल रहा है g के वैल्यू में। शेप में क्या वेरिएशन मिलता है? पोल पे अगर आप हो तो g का वैल्यू सबसे ज्यादा होता है 9.832 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। अगर आप इक्वेटर पे हो तो g की वैल्यू सबसे कम होती है 9.78 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। एल्टीट्यूड, जितना आप ऊपर जाओगे, जितना आप ऊपर जाओगे, हाइट पर जाओगे, क्या होगा, g की वैल्यू डिक्रीज होते जाएगी। एंड डेप्थ, जितना आप अंदर घुसोगे क्या होगा, g का वैल्यू डिक्रीज होते जाएगा। यहां तक बात समझ में आई है? तो ये थी सारी वेरिएशन इन g की बातें, सारे कंडीशंस जहां पे g के वैल्यू में चेंज दिखता है। आई होप समझ में आया है, कोशिश तो पूरी की है मैंने पढ़ाने की, ठीक है। एंड अगर आपको मजा आया तो शेयर कर देना, वीडियो को लाइक करना, डिसलाइक भी कुछ लोग करके जाते हैं वो भी कर देना अगर आपको अच्छा नहीं लगा है तो। I will keep trying to improve myself and subscribe कर देना if you are new as usual. Thank you very much.